मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 5 नवंबर 2020 का दिन ब्रिस रासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पड़िवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा दोस्तों अगर आप ये साड़ी बाते जानना चाहते हैं तो इस वीडियों को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वीडियों के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक्य है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें शबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके नौकडी के बारे में आपके जोब के बारे में दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक नौकडी करते हैं जोब करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके नौकडी के छित्र में आपको जो भी काम दिया जाए आपको जो भी टास्क दिया जाए तो उस काम को मिहनत इमान दाड़ी और एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना होगा क्योंकि आने वाले समय के दोरान अगर आप अपने नौकडी के छित्र में कोई लापडवाही करते हैं तो आपका समय आपका भग आपका शाथ नहीं देगा दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक सामाजिक काड़े करता है तो आने वाले समय के दोरान आपके सामाजिक जीबन में आपके समाज के लोगों से आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा आपको सहयोग नहीं मिलेगा लेकिन आप मेंसे जो भी दर्सक जो भी जातक पढ़ाई लिखाई करते हैं तो आने वाले समय के दोरान पढ़ाई लिखाई के छेत्र में सिक्छा के छेत्र में आपका समय आपका भाग्य आपका साथ अबश्य देगा आने वाले समय से पहले अगर आपके सिक्छा के छेत्र में कही कोई पड़ेसानी कही कोई समस्या था तो उस पड़ेसानी को आपको खत्म करना होगा लेकिन आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक नसा पान करते हों धुम्र पान करते हों या सराब का सेबन करते हों तो आने वाले समय के दोरान इन चीजों को आपको छोरना होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दोरान आपके लिए अनोखा टोटका भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले समय के दोरान आपके लिए भग्य साली अंक है वन यनी की एक आपके लिए भग्य साली रंग है नारंगी और सुनहरा दोस्तों आने वाले समय के दोरान अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आपको खीर का सेबन करना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदर हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हड़ जगह सेयर कर दें धन्यवाद